Hello my dear friends and scholars, welcome back to all of you once again to your own channel Aanand Law Academy. Friends, UGC NET JRF, जी हाँ, UGC NET के पेपर में जो paper number one research and teaching unit number eight ICT में एक क्वेश्चन बनता है Binary To Decimal. हालांकि क्वेश्चन ये भी बनता है to decimal to binary, but हम वो बाद में सीखेंगे। अभी पहले क्या है कि Binary To Decimal. Binary का क्या मतलब होता है? Binary का मतलब होता है दो नंबर, ज़ीरो एंड वन। इस फॉर्म में जब कोई नंबर आपको दिया गया हो और उसको डेसिमल बेस टेन पे आपको कन्वर्ट करना है, तब आप क्या करेंगे? जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल आपको नंबर ये लिखा गया है, ये आपको Binary फॉर्म में दिया गया है और इसको कहा गया है कि आपको डेसिमल में कन्वर्ट करना है। ज़्यादा कुछ नहीं दिमाग लगाने का, आप स्कॉलर हो, आपको क्या करने का है, एक ट्रिक ध्यान रखना है। सबसे बात कि जब भी कभी Binary को डेसिमल में हम कन्वर्ट करते हैं तो वो एक सीक्वेंस पे चलता है। क्या? टू की पावर ज़ीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की power four and dot dot dot, two की पावर फाइव, टू की पावर सिक्स, ये सीक्वेंस बढ़ता रहेगा। तो जो कोई भी नंबर आपको दे रखा है उसके रिलेवेंट्स को क्या करेंगे, टू की पावर ज़ीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर। अब आप समझिए क्या होगा, इन नंबर्स को जोड़ते भी जाना है। टू की पावर ज़ीरो, किसी भी नंबर की पावर ज़ीरो होती है तो वो वन होता है। वन इंटू वन जो ये आएगा इसको मल्टीप्लाई करना है आपको इससे, तो zero, one into one, one plus number आपको प्लस करने हैं। टू की पावर वन, कोई भी नंबर होगा यहाँ आएगा तो ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ भी आएगा तो भी ज़ीरो हो जाएगा। और टू की पावर थ्री मतलब क्या, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट इंटू वन तो यहाँ पे आ जाएगा एट, और यहाँ पे क्या आ जाएगा सिक्सटीन, तो आपका नंबर क्या बन जाएगा सोलह आठ चौबीस और एक पच्चीस, पच्चीस। ये आपका एग्जैक्ट आंसर। कभी भी Binary, अच्छा हाँ इसको चेक भी कर लीजिए। चलिए पच्चीस को अगर हम Binary फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो क्या आएगा, पच्चीस को अगर हम Binary फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, ये तरीका Binary फॉर्म का है, क्या करेंगे, टू से डिवाइड करेंगे, टू टू ट्वेल्व, रिमाइंडर वन, जिनको नहीं पता वो बाद में सिखाएंगे। यहाँ पे क्या आएगा ज़ीरो, यहाँ पे क्या आएगा थ्री, यहाँ पे क्या आएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा ज़ीरो, यहाँ पे क्या आ जाएगा वन, रिमाइंडर वन। ठीक है, अब इसको Binary फॉर्म में जब कभी भी आपको लिखना होता है तो इसी सीक्वेंस को उलट दिया जाता है। रिमाइंडर से लेते हैं one one zero zero one, बन गया। क्रॉस चेक भी हो गया कि यही चीज वही है कि नहीं है, है दैट्स इट। होप सो आपको Binary से डेसिमल में कन्वर्ट करना आ गया होगा। एग्जाम हॉल में एक सेकेंड आप बस देखिएगा कि क्या लिखा गया है और सीधे इस वाले बेस पर रखते चले जाइएगा नंबर। हार्डली थर्टी सेकेंड्स का क्वेश्चन ये होता है आईसीटी में। Please like the video and subscribe the channel and also share to others.